नमस्कार दोस्तों और इस्टेटिवी ध्यान प्रकास में आप सभी का हर्दिक स्वागत है तो आज का वीडियो बहुत ही इंपोर्टेंट है पंच वर्सी योजनाएं ये वो टॉपिक है जिससे हर प्रतोगी परिच्छा में एक दो प्रस्नों पूछे ही जाते हैं तो ये वीडियो देखने के बाद आपको कहीं और जाने जरूत नहीं पड़ेगी सारा टॉपिक आपका यहीं पर एक ही वीडियो में कवर करवा दिये जाएगा तो बस ध्यान से आप लोग पूरे वीडियो को वाज़ करते रहें देखे फ्रेंड्स भारत के स्वतंत्र होने के बाद पंडित जवारलाल नहरू की अध्यक्सता में अच्छा पंडित जवारलाल नहरू जो की हमारे पहले प्रिधान मंत्री बने तो उनकी अध्यक्सता में आर्थिक नियोजन समित का गठन किया गया था योजना आयोग से पहले आर्थिक नियोजन समित बनाई की थी और आर्थिक नियोजन समित की सिफारिश पर 15 मार्च 1950 को योजना आयोग का गठन किया गया कई बारे पर सुछ जाता है कि योजना आयोग का गठन कब किया गया तो यहाद रखना 15 मार्च 1950 को और भारत के प्रिदान मंत्री इसके अध्यक्स थे और भारत में जो पहली पंच वर्षी योजना स्टार्ट हुई कब सुरू हुई 1 अपरेल 1951 से लेकिन थोड़ा सा और आपको जाने की उरुत पड़ेगी देखो फ्रेंड्स योजना आयोक के पहले अध्यक्स बने पंडित जवारलाल नहरू जोगी पहले वो पाध्यक्ष कोन थे गुलजारी लाल नंदा तो ये बात आपको बिल्कुल रटी होनी चाहिए इसके बाद याद रखिए कि 15 अगस्त 2014 को योजना आयोक को समाप्त कर दिया गया तो योजना आयोक का जो इस्पैन रहा वो कब से कब तक रहा 15 मार्च 1950 से लेकर 15 अगस्त 2014 तक योजना आयोक काम करता रहा इसके बाद योजना आयोग के अस्थान पर एक नया कमिशन मना जिसको कहा गया नीत आयोग तो एक बात और भी कि गरीबी हटाओ देश बचाओ का जो नारा था वो 1971 के आम चुनाओं में इंद्रय गांधी ने दिया था गरीबी हटाओ देश बचाओ का नारा दिया गया 1971 में 1971 में चौती पंचवर्शी यूजना काम कर रही थी और ये नारा दिया गया था मतलब चुनाओ के दोरान लेकिन पाचवी पंचवर्शी यूजना में इस नारे को सामिल कर लिया गया तो एक प्रस्न ये भी बनता है कि गरीबी हटाओ देश बचाओ ये अभियान किस पंचवर्शी यूजना में शुरू किया गया था तो इसका आंसर बनता है पाचवी पंचवर्शी यूजना क्यों क्योंकि 1971 में जब चौती पंचवर्शी यूजना थी तब ये केवल चुनावी ना रहा था लेकिन बाद में यानि कि जो पंचवी पंचवर्शी यूजना जब शुरू हुई तो इसे पंचवर्शी यूजना का उद्देश बना दिया गया तो इसलिए प्रस्न बहुत इंपोर्टेंट है और इसका उत्तर रहेगा पंचवी पंचवर्शी यूजना भारत की जो बारह पंचवर्शी यूजना है रही है उनके जो उद्देश हैं और जो उनका टाइम स्पैन रहा उसके बारे में एक बहुत ही ब्रीफ में मैं आपको बताता हूँ देखो पहली पंचवर्शी यूजना ये स्टार्ट हुई थी 1951 में चली थी 1956 तक इसमें क्रिसी को प्रात्मिक्ता प्रदान की गई दूसरी पंचवर्ची उजना शुरू हुई 1956 में, खतम हुई थी 1901 में, इसमें उद्योग छेत्र को प्राथमिक्ता प्रदान की गई फिर आता है तीसरी पंचवर्ची उजना, 1901 से लेकर 1906 तक, इसमें भी क्रिसी को ही प्रदान प्रदान, मतलब की क्या किया गया है, कि स्वार रिलायंस, स्वार रिलायंस का मतलब आप निर्भरता, लेकिन वो भी क्रिसी के छेत्र में, तो बेसिकली जो उद्यश था वो था, क्रिसी छेत्र को बढ़ावा देना, फिर आता है चौती पंचवर्ची उजना, तो देखो यहाँ पर एक गयप मिलेगा आपको, 1906 में, जब तीसरी पंचवर्ची उजना समाप तुई, उसके बाद तीन साल तक, चाचचच, 67 और 68 में आवकास रहा, योजना का आवकास रह उननीस सो उनत्र से लेकर, 1994 तक, भारत के साथ गरीबी कम करना और विकास कायर में तेजी लाना, इस उद्धेश के साथ, चौती पंचवर्ची उजना स्टार्ट की गई, फिर पांचवी पंचवर्ची उजना, 1974 से लेकर, 1989 तक, इसमें उद्धेश का था, गरीबी को उट निरभर बनाना 1989 के बाद फिर 1980 से लेकर 1985 तक एक छटवी पंचवरसी योजना स्टार्ट की गई और इसमें क्या था पांचवी योजना के रूप में वही जूर दिया गया जो कि पांचवी योजना का यहां पर उद्देश था वही छटवी पंचवरसी योजना का भी 1990 तक फूड प्रोडक्शन, रोजगार और उत्पादक्ता इसका लक्ष रहा लेकिन सात्मी पंचवरसी योजना के बाद यहां पर आप देखेंगे कि दो साल का फिर गयप आता है 1991-92 तो आठमी पंचवरसी योजना जब शुरू ही तो सात्मी और आठमी के बीच में दो सा साल का गयप आपको देखने को मिलेगा 1992-97 तक चली आठमी पंचवरसी योजना इसका उद्यष था रोजगार स्रिजन जनसंख्या का नियंत्रण इसके बाद फिर कोई गयप नहीं होता है यानि कि आठमी पंचवरसी योजना के बाद फिर नौवी दस्वी ग्रामी और आप पांच-5 साल जोड़ते जाएए आपको हर पंचवरसी योजना का सही समें पता चलता जाएगा क्योंकि कोई गयप नहीं था इसमें और कोई खास इसका उद्धिस भी नहीं था क्योंकि इसके बाद उद्धिस अक्सर एक्जाम में नहीं पूछे जाते हैं आप चाहें इसमें क्रिशी छित्र पर ध्यान के साथ बहु उद्धिसी परुजना है जिसे कि हीरा कुड बात जो था भाकरा नांगल बात जो था इस पर ध्यान जो है लगाया गया GDP का वार्शी लक्ष कितना मतलब कि टार्गेट कितना किया गया 2.1 अचीव कितना हुआ 3.60 यानि कि उम्मीद से अधिक हमें प्राप्त हुआ तो पहली पंचुरिशी उजना पूर्ट है सफल रही फिर आता है दूसरी पंचुरिशी उजना इसका समय रहा 1956 से लेकर 1910 तक और अब्दोगी विकास की नीत इसका उद्देश था टार्गेट किया गया 4.5 परशेंट का लेकिन अचीव हुआ 4.1 तो थोड़ा सक्काम हुआ लेकिन फिर भी यह उजना सफल मानी जाती है तीसरी पंचुरिशी उजना 1961 से लेकर 1906 तक रही उद्देश था अर्थ नहां पर वार्शिक लक्ष 5.6 परसेंट का जो टार्गेट किया था प्राप्त कितना हुआ 2.8 परसेंट तो तीसरी पंचुरिशी योजना को एक असफल योजना मानी जाती है क्यों क्योंकि आप जाननी रहे हैं कि डडाई हो रही थी तो डडाई में तो नुक्सान होता है चोथी पंचुरिशी योजना तो यह योजना होई 1979 से लेकर 1974 तक ठीक है आर्थिक विकास और आत्म निर्भरता प्राप्त करने के लिए इसको टार्गेट किया गया टार्गेट रखा गया था 5.7 परसेंट का अचीव वा 3.3 परसेंट का तो तीसरी और चोथी जो पंचु पातार असफल रही पांच वी पंचुरिशी योजना कभी स्टार्ट होती है 1974 से लेकर 1978 तक गरीबी उनमुलन क्रिशिव उत्पादन और आप निर्भरता तो गरीबी एटाओ देश बचाओ का नारा भी इसी में समयल किया गया था टार्गेट किया गया था 4.4 परसेंट का अचीव भुआ 4.83 परसेंट का तो यह योजना पूर्ट सफल रही छटी परसेंट का समय रहा 1980 से लेकर 1985 तक आप देख रहे हैं यहां पर आपको दो साल का गैप मिलेगा क्योंकि सरकार बदल गई थी ठीक है इसी दोरान इमर्जंसी लागू हुई थी जंता दल की सरकार ब इस रोलिंग प्लान को छटी पंचवर्शी योजना में समात करके फिर से पंचवर्शी योजना को स्टार्ट किया गया यह यह योजना आई थी अस्तित में 1980 से लेकर 1985 तक आर्थिक विकास और गरेवी इनमूलन का टार्गेट था इसी दोरान नाबाड बैंक की स्थापना हुई नाबाड की स्थावना का हुई थी 1982 में हुई थी यह तो आपको पता ही होगा तो उसमें छटी पंचवर्शी योजना चल रही थी यह प्रस्न एक्जाम में आता है जो वार्शिक विकास लक्ष घुसित किया गया था वो था 5.2 अचीव हुआ 5.7 तो पूर्ट सफल योजना रही सात्वी पंचवर्शी योजना का समय रहा 1985 से लेकर 1990 तक गरीबी उनमुलन रोजगार ग्रामीड विकास सामाजिक सिवा जनता तक पहुचाना यह टार्गेट था 5.0 का वार्शी विकास लक्ष निर्दाइद किया गया था अचीव हुआ 6.02 परशन का तो 1997 तक जनसंख्या नेंतरण के साथ मानों संसादनों पर कारे यह इसका उद्दिश था 5.6 का टार्गेट किया गया अचीव हुआ 6.8 नमी पंचवर्शी योजना 1997 से लेकर 2002 तक टार्गेट किया गया था 6.5 परशन का अचीव हुआ 5.4 दसमी पंचवर्शी योजना 2002 से लेक 2017 तक टीक है तो इस प्रकार से लगातार यह जो योजना है रही मों चलती रही है और आप कह सकते हैं कि आठवी पंचवर्शी योजना के बाद जो हमारा हमें हमें जो प्राप्ती हुई थी वो संतोष जनक थी ठीक है इसके बाद देखिए जो बारहावी पंचवर्शी यो ठीक है तो उसके बाद क्या हुआ फिर एक नई योजना लागी गई है उसके बारे में आगे आगको हम बताने वाले हैं तो फिलार फ्रेट्स थोड़ा डेटेल में चलते हैं पाले पंचवर्शी योजना 1951 से लेकर 1956 तक रही यह हैरोड डोमर माडल पर आधारी थी पंडि मिक्ता क्रशी को दी गई थी आरतिक व्योस्ता में संतुलन इसका मुख्य उद्यश था जी डीबी का वार्शी लक्ष 2.1 परशंट था योजना सफल रही 3.6 परशंट विकासदर को हासिल हुई तो यह बहुत बड़ी बात थी इसको आप याद रखना फिर अगला पॉइं तो इसका उत्तर बनता है दूसरी पंचवर्शी योजना ठीक है तो यह योजना भी पंडित जवारल नहरू के नितरुत में लाज जुई थी और इसका जो वार्शिक लक्ष था वो था 4.5 अचीव वो था 4.1 ठीक है और एक बात और कि कई सारे उद्योग जो की राउर केला के इसपात कार खाने थे वह दूसरी पंचवर्शी योजना के दोरानी लगाए गए थे तो यह भी एक्जाम में आता है फिर आगे बढ़ते हैं बात करते हैं तीसरी पंचवर्शी योजना के बारे में 1961 से लेकर 1966 तक चली थी यह योजना का मुक्यूद्यस था देश में अर्थवश्था को आत निर्वर बनाया जाए और यह योजना भी पंडि जवार्ला नहरू की नित्रुत में लांच वी थी अच्छा पंडि जवार्ला नहरू की जुड़े थी वो 1964 में हुई थी उसके बाद लार बाहदू सास्त्री जी प्रधान मंत्री बने थे तो 35 योजना जो थी यह असफल योजना रही क्यों क्योंकि इस इसमें भारत चीन युद्ध हुआ और भारत पाकिस्तान का भी युद्ध हुआ इस योजना में कृसी तथा उद्योग दोनों को प्रात्मिक्ता परदान की गई थी एक महत्तुपूर बात आको बताता हूं क कि 35 योजना के दवरानी हरित क्रांति की भारत में सुरुवात की गई थी फिर 1966 और 1967 से लेकर 69 तक योजना का आवकास रहा इस समय तीन प्रमुक वार्सिक प्रान चलाए गए थी इस योजना में कृसी और उद्योग चित्र को काफी प्रात्मिक्ता दी गई थी भारत पाकि स्टार में स्टार्ट होती है 1974 तक चलती है पूरे पांस साल योजना का उद्यस क्या था आर्थिक आत्मिक्ता को प्राप्त करना इंद्रा गांधी के नित्रुत में यह योजना स्टार्ट हुई थी वार्षिक लग्स की तना था 5.7% प्राप्त किता हुआ 3.3% और योजना के असफन होने का जो प्रमुक कारण था वो था बांगला देश स्रनातियों का आगमन फिर आती है यहाँ पर पांचवी पंचवर्षी योजना 1974 से लेकर 1978 तक चार साल तक इसी योजना के दोरान इमर्जंसी लागू हुई थी और इसके बाद इंद्रा गांधी सरकार गिर जनतादल की सरकार बनी थी और जनतादल सरकार ने रोलिंग प्लान स्टार्ट किया था तो तमाम चीज़े हैं तो GDP का लक्ष था 4.4 परसेंट प्राप्ती हुई 4.8 की तब भी यह योजना सफल रही थी इसके बाद फ्रेंड्स आती है आपकी छटवी पंचवर्षी योजन रहा टागेट था 5.2 परसेंट का रिशीव हुआ प्राप्त हुआ 5.54 परसेंट का साथमी पंचवर्षी योजना का जो मुखी बिंदु है 1985 से सुरू होती है 1990 तक चलती है यह उजना राज्यू गांधी के नत्रुत वे यह उजना लागू हुई थी और आपको याद होगा कि 1984 में 1984 में इंद्रा गांधी की हत्या हुई थी उसके बाद राज्यू गांधी जो थे वो प्रसान मंद्री बने थे तो जो साथमी पंचवर्षी योजना थी इसको राज्यू गांधी के नत्रुत में लांच किया गया था टार्गेट था 5.5 परसेंट का और प्राप्त प्रसेंट के प्रिद्ध्य हुई या प्रत्विक्त आयमें प्रिद्ध्य हुई थी तो यह साथमी पंचवर्षी योजना थी इस योजना में भोजन काम और उत्पादन का नारा भी दिया गया था तो एक्जाम में यह आ सकता है कि भोजन काम और उत्पादन का नारा किस प इस योजना में सबसे ज्यादा प्राथ मिक्ता मानव संसाधन के विकास रोजगार और सिक्षा पर दी गई योजना के समय प्रधान मंत्री रोजगार योजना में शुरू की गई थी फिर समय आता है नौमी पंच वर्षी योजना का 1997 से लेकर 2002 तक तो इस योजना का प्रमुकुद्य से समानता के साथ दिकास और नयवितरण था योजना अटरल ब्यारी बाजपई जी के नितरुत में लांच वी थी टार्गेट था 6.5% का प्राप्त वाफ 5.4% का लेकिन फिर भी इसे स्थफल ही माना जाता है इस योजना के अस्वपन होने का प्रमुकुद्य अंतरराष्ट्री मंदी थी इसी योजना के था चेतरी संतुलन पर विसेज जोर दिया गया फिर दसवी पंच वरशी योजना के समय वाता है 2002 से लेकर 2007 तक यह कोई खास योजना नहीं थी लेकिन फिर भी जो टार्गेट था 8% का वो 7.5% तक गया और इस योजना में क्रिशी उत्पादन में 4% ब्रिद्धी का लक्ष लांच हुई थी 9% का टार्गेट रखा गया 8.83% के प्राति वही गिराहमी पंच वरशी योजना के लिए सिक्चा के लिए एक थीम रखी गयी थी थीम का नाम था तीब्र और अधिक समावेशी विकास फिर अंतिम पंच वरशी योजना शुरू होती 2012 से लेकर 2017 तक चली औ और इसका प्रमो कुदेश से तेज अधिक समावेशी और सतत विकास रखा गया योजना मनमोहन सिंग के नेद्रूत में लांच हुई थी GDP का टार्गेट 9% था राप्त हुआ था 8% इस योजना के तार क्रिसी मत्स चेत्र 4% का लक्ष रखा गया था इसके अलावा विनिर्म दौन में 10% का लक्ष रखा गया था पांच करोन लोगों को रोजगार उपलब दिकराने का भी टार्गेट बरहावी पंच वर्शी योजना में रखा गया था तो भारत में एक जनुरी 2015 में एक प्रस्ताव पारित किया गया तथा उस प्रस्ताव के तहर योजना आयोग की जिगा एक नई संस्ता नीत आयोग को अस्तित्व में लाया गया नीत आयोग पंच वर्शी योजनाओं के संबंद में भी सरका को सला देने वाली थी लेकिन इस योजना को समात कर दिया गया 2015 में ही एंडिये सरकार दोरा पंच वर्शी योजनाओं को 2015 में बंद किया गया और इस कारण बारहमी पंचवर्षी योजना के बाद पंचवर्षी योजनाओं का कोई अस्तित्तो नहीं रहा। नेतियायोग ने एक ड्राफ्ट एक्सन प्लान पेस किया था जो पंचवर्षी योजनाओं थी उसकी जिगह पर एक ड्राफ्ट एक्सन प्लान आया जिसके आधार पर अब 15 वर्सों के लंबे विकास योजना पर काम किया जाएगा और यह जो योजना है 2017 से 2035 तक रहेगी इस इसके तयात साथ वर्स के ड्राफ्ट बनाई गई है तीन वर्स एक्सन पेस किया जाएगा जिसमें बताया जाएगा कि सरकार देश के नागरिकों को क्या-क्या सुविधाय देगी इत्यादी इत्यादी तो फ्रेंड्स पंचवर्षी योजनाओं के बारे में एक कंप्लीट डिसकुसर नियाद पर हमने कंप्लीट किया अब बारी है आपके नॉलिज टेस्ट की तो चलिए कुछ प्रस्णों को मैं रखता हूँ आपके सामने इसका उत्तर फटा फट आपको बताना है तो पहला कोशन है भारत की पंचवर्षी योजनाओं को अंतिम स्विकृति कौन देता है भारत की जो अंतिम पंचवर्षी योजनाओं होती है बनाता कौन है बनाता तो इसको योजना आयोग था ये तो आप जानते ही है योजना आयोग इसको बनाता था तेकिन अंतिम स्विकृति देता था राश्ट्री विकास परिसर ENDC तो option B correct है भारत में योजना आ है भारत की पहली पंचवर्षी योजना कब शुरू हुई थी मैंने आपको बताया था जो पहली पंचवर्षी योजना थी वह 1951 से लेकर 1956 तक चली थी सही जबाब है option A प्रतम पंचवर्षी योजना किस माडल पर आधारी थी ये प्रस्ण बहुत ही अच्छा प्रस्ण है most important में रख लेना तो पहली पंचवर्षी योजना जो थी यह हैर और डोमर माडल पर आधारी थी option C आपका correct है भारत की पहली पंचवर्षी योजना का प्रमुक लक्ष क किया था तो क्रिसी का अभिकास यह मैंने आपको बताया था सही जबाब हो जाएगा इसका क्रिसी का अभिकास option D भारत में और दोगी करन की प्रक्रिया किस पंचवर्षी योजना में प्रम्ब की गई थी तो मैंने आपको बढ़ाया था कि जो आदोगी करन लक्ष था वो दूसरी पंचवर्षी योजना का लक्ष था और जो दूसरी पंचवर्षी योजना थी वो कब से कब तक थी 1956 लेकर 1971 तक तो सहीज़ बाप बन जाएगा दूसरी पंचवर्षी योजना that is option D अगला question है दूसरी पंचवर्षी योजना किस माडल पर आधारी थी इसको भी आप five star question में रखो ठेक है बहुत अच्छा प्रस्न है एक्जाम में कही बार आता है तो दूसरी पंचवर्षी योजना जोती फ्रेंड्स को PC महाल अनुविस माडल पर आधारी थी option C correct है पहली वा पर correct है किस पंचवर्षी योजना के दौरान देश में तीन लौव इस्पात सेहंद्र अस्थापित किये गए थे तो फ्रेंड्स ये जो लौव सेहंद्र इस्पात सेहंद्र जो अस्थापित किये गए थे मैंने आपको पढ़ाया था ना कि ये दूसरी पंचवर्षी अस्थापित किया गया था अगला कोशन है दूसरी पंचवर्षी योजना वदी में अस्थापित तीन लौव इस्पात सेहंद्रों में कौन सा सामिल है तो दुर्गापूर इस्पात सेहंद्र रावर के ला इस्पात सेहंद्र और विलाई इस्पात सेहंद्र तो यहां पर अप्रेल 1971 से लेकर 31 मार्च 1906 तक तो option C आपका बिल्कुल correct है तीसरी पंचवर्शी योजना की कारिनीत में सरवार्धिक बल किस छित्र के विकास को दिया गया था तो friends मनें आपको बताया था कि क्रिसे विकास इसका मुख उद्धिश था फिर भी इसका सही जिबाब option B पाकिस्तान से लड़ाई हुई थी और देश में उसी दोरा अकाल भी पड़ा था तो बड़ी बुरी स्थिती थी तो क्रिसी पर ये हमारी अर्थव्योस्ता उसमें इस्थिती थी तो हमारा प्रयास था कि क्रिसी में अधिक से अधिक उत्पादन लिया जाए अगला question है कि ह हरित करांदी की सुर्वाद जो है वो 1965 में हुई थी कहीं कहीं पर इससे 1967 लिखा जाता है लेकिन इसका जो answer है वो बनेगा तीसरी पंचवर्शी योजना तो option A यहाँ पर आपका बिल्कुल correct है पंचवर्शी योजना के इत्यास में भारत की सरवार्दिक असफल योजना किसे मानी जाती है तो यह तीसरी पंचवर्शी योजना थी option C इसका बिल्कुल correct है भारत में योजना अउकास कौन सी पंचवर्शी योजना के बाद घोसित किया गया था तो friends इसका answer बनेगा option B तीसरी पंचवर्शी योजना तो यह 15 पंचवर्शी योजना थे और उमीद करता हूँ कि सभी प्रसन आपने खुब enjoy क्या होगा और मुझे पुरा विश्वास है कि पंचवर्शी योजना के बारे में सारे concept आपके बिल्कुल clear हो गये होंगे तो अगर वीडियो फ्रेंड study with ज्यानप्रका से जुड़ जाएए वहाँ पर आपको इसकी PDF से एर कर दी जाएगी thank you so much